हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने moto g73 android mobile phone में आप जो है lift to wake setting को अप disable कैसे कर सकते हैं यानि आफ कैसे कर सकते हैं और यह lift to wake setting जो है disable होनी के बाद ही setting कैसे काम करती हैं आज की इस वीडियो में हम आपको detail में जानकारी देने वालों, तो चलिए आपर जो है, वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page आपको open कर लेना है, ठीक है, setting page open कर लीजिए setting page में आपको जो है न, नीचे की side आना है, यहाँ पर आपको option मिलेगा यह display का, display पर आपको इसे select करना है अब आपको display के इस page में नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा, lift to wake का ठीक है, lift to wake इस option के ठीक सामने आपको यह बटन दे रखा है इसे आपको select करना है तो यह बटन आपका black color में off हो जाएगा यानि कि आपके lift to wake setting इस तरीके से disable हो जाती है, ठीक है अब यह lift to wake setting जो है disable होने के बाद इस setting कैसे काम करती है, यह मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है, तो जब भी आपके mobile phone की screen off होती है और आपका phone कहीं पर भी रखा हुआ होता है, तो आपको अपने phone जब भी उठाते है ना, तो आपके mobile phone की screen on नहीं होगी, ठीक है तो यह setting जो आफ करने से पहले क्या होता था, कि जब भी आप अपने phone को उठाते थे ना, तो आपके mobile phone की screen automatic on हो जाती थी, लेकिन आप आपने इस setting को off कर दिया है, तो इस setting जो है, यह screen जो automatic on नहीं होगी, ठीक है, तो इस setting जो है, disable करने के बाद, कुछ इस तरीके से काम करेगी, आपके Moto G73 Android mobile phone में, ठीक है, आप मैं आपको जो है न, यह lift to wake setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ, आपके mobile phone में, ठीक है, इसके लिए आपको करना के है, mobile का setting page ओपन करना है, setting page में आपको सबसे उपर search, setting select करना है, और search बार में यहाँ पर type करना है, lift to wake, ठीक है, जो setting का name है आपको यहाँ पर type करते हैं, इस तरीके से, तो आपको नीचे option show हो जाएगा नीचे की side, इसे आपको select कर ले ना है, ठीक है, इससे होता है, आपका mobile phone आपको डारेक्ली इस setting page में लेकर आजाता है, और इस setting को highlight करता है, तो यह एक shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का,